पिछले वर्ष 22 अप्रैल 2023 को बृहस्पति अपनी स्वराशि मीन से निकलकर अपने मित्र मंगल की राशि मेष में प्रवेश कर चुके थे। अब यही देव गुरु बृहस्पति वर्ष 2024 में दैत्य गुरु शुक्र की राशि वृषभ में गोचर करने जा रहे हैं। गुरु ग्रह वर्तमान में मंगल ग्रह की राशि मेष में मार्गी अवस्था में है। साल 2024 में गुरु ग्रह 1 मई 2024 को मेष राशि से निकलकर वृषभ राशि में गोचर करेंगे। इसके बाद गुरु ग्रह 6 मई को अस्त अवस्था में चले जाएंगे। फिर 12 जून को गुरु ग्रह रोहिणी नक्षत्र में गोचर करेंगे। इसके बाद 9 अक्टूबर को गुरु ग्रह वक्री अवस्था में आ जाएंगे। फिर अगले साल 2025 तक वक्री चाल में रहेंगे। वैदिक ज्योतिष के अनुसार साल 2024 में गुरु ग्रह कई बार अपनी चाल बदलेंगे और राशि परिवर्तन करेंगे, जिसका प्रभाव मेष से मीन तक सभी 12 राशियों पर पड़ने वाला है। इस वर्ष होने वाली महत्वपूर्ण ज्योतिषीय घटनाओं में से एक है देव गुरु बृहस्पति का गोचर। देव गुरु बृहस्पति को शुभ ग्रह के रूप में देखा जाता है और वैदिक ज्योतिष के अनुसार गुरु का गोचर बहुत महत्वपूर्ण माना जाता है। बृहस्पति जब गोचर करते हैं तो जिन भावों पर भी बृहस्पति की दृष्टि पड़ती है वहां अमृत के समान शुभ दृष्टि डालते हैं, जिससे व्यक्ति को शुभ परिणामों की प्राप्ति होती है। बृहस्पति को ज्योतिष में जीव भी कहा गया है। बृहस्पति शनि के बाद दूसरे मंद गति से चलने वाले ग्रह माने गए हैं और यह लगभग तेरह महीने में एक राशि का भ्रमण कर दूसरी राशि में गोचर कर जाते हैं। यह राशिफल चंद्र राशि पर आधारित है। बृहस्पति महाराज आपकी मिथुन राशि के लिए सप्तम और दशम भाव के स्वामी होकर एक महत्वपूर्ण ग्रह हैं और अपने इस गोचर काल में वह आपके द्वादश भाव में प्रवेश करने वाले हैं। देव गुरु बृहस्पति के इस गोचर के प्रभाव से मुख्य रूप से आपका द्वादश भाव प्रभावित होगा, जिसके परिणामस्वरूप आपके खर्चों में वृद्धि होने की संभावना रहेगी। आपके व्यवहार में विनम्रता आएगी, जिससे विरोधी भी आपके मुरीद हो जाएंगे। बृहस्पति की कृपा से कार्यस्थल पर स्थिति अच्छी रहेगी, परेशानियां खुद ही दूर होगी, कर्ज में कमी आएगी, रिसर्च के क्षेत्र में अच्छी सफलता मिलेगी, विदेश जाने का मौका भी मिल सकता है। जीवन साथी के साथ आनंददायक पल बिताने का मौका मिलेगा, मानसिक शांति मिलेगी, अप्रत्याशित धन लाभ हो सकता है। आप धार्मिक और अच्छे कार्यों पर खर्च करेंगे, इससे आपको समाज में मान सम्मान मिलेगा और आप संतुष्टि भरा जीवन व्यतीत करेंगे, क्योंकि आपका खर्च व्यर्थ की चीजों पर नहीं होगा। लेकिन इससे आपके ऊपर आर्थिक बोझ अवश्य बढ़ सकता है, क्योंकि खर्चे बढ़ सकते हैं। बृहस्पति को वृद्धि कारक ग्रह होने के कारण खर्चों को बढ़ोतरी की ओर लेकर जाएंगे। यहाँ स्थित बृहस्पति महाराज अपनी पंचम दृष्टि से आपके चतुर्थ भाव को, सप्तम दृष्टि से आपके छठे भाव को और नवम दृष्टि से आपके अष्टम भाव को देखेंगे। बृहस्पति की दृष्टि चतुर्थ भाव पर होने से आप अपनी सुख प्राप्ति के लिए खर्च करेंगे और उन खर्चों को करने के बाद आपको संतुष्टि और सुख की प्राप्ति होगी। घरेलू खर्च में बढ़ोतरी होने के योग बनेंगे। माताजी के स्वास्थ्य में सुधार आएगा और बृहस्पति महाराज की कृपा से उनके अंदर धार्मिक प्रवृत्ति की बढ़ोतरी होगी तथा घर में भी शुभ कार्य होंगे, जिससे घर का माहौल भी भक्तिपूर्ण और धार्मिक हो सकता है। आप घर की आवश्यकताओं के ऊपर ध्यान देंगे और उनको पूरा करेंगे। बृहस्पति की दृष्टि षष्ठ भाव पर होने से आप अपने विरोधियों से विनम्र व्यवहार करेंगे, जिससे वे आपके मुरीद बन जाएंगे। नौकरी में आपकी स्थिति अच्छी होने के कारण बृहस्पति महाराज की कृपा रहेगी और आपको ईश्वर का आशीर्वाद प्राप्त होने के कारण चुनौतियां स्वतः ही दूर होती चली जाएंगी। आपके कर्ज में भी कमी आ सकती है। बृहस्पति महाराज की नवम दृष्टि अष्टम भाव में होने से आपके अंदर धार्मिक गतिविधियों और ज्योतिष जैसे विषयों में अच्छी जिज्ञासा बढ़ेगी। आप इनको अपने जीवन में अपना सकते हैं। यदि आप शोध के विद्यार्थी हैं तो बृहस्पति महाराज का यह गोचर आपको शोध के क्षेत्र में अच्छी सफलता प्रदान करेगा। आपको इस गोचर के प्रभाव से व्यापार अथवा नौकरी के सिलसिले में विदेश जाने का मौका मिल सकता है। जीवन साथी और आपके बीच वैवाहिक संबंधों में अंतरंगता में बढ़ोतरी होगी और आपका रिश्ता प्रगाढ़ होगा। 9 अक्टूबर से देव गुरु बृहस्पति आपके द्वादश भाव में वक्री अवस्था में आ जाएंगे। इस दौरान आपको अपने स्वास्थ्य का विशेष ध्यान रखने की आवश्यकता पड़ेगी, क्योंकि यह गोचर स्वास्थ्य समस्याओं को जन्म दे सकता है। मिथुन राशि वालों के लिए सबसे अच्छा उपाय, इस उपाय से आपकी काफी हद तक परेशानियां कम हो सकते हैं। आपको बृहस्पति महाराज की कृपा प्राप्त करने के लिए विद्यार्थियों अथवा ब्राह्मणों को गुरुवार के दिन पठन पाठन की सामग्री भेंट करनी चाहिए। आशा करता हूं कि वीडियो की जानकारी अच्छी लगी होगी। यदि आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दें। चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा लें, जिससे इस प्रकार के वीडियो आपको सबसे पहले मिलते रहेंगे। वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए धन्यवाद।